निर्भया केस में दोषी पवन गुप्ता की क्यूरेटिव याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। दोषी पवन ने फांसी की सजा को उम्र कैद में बदलने की मांग की थी। बता दें कि निर्भया मामले में सभी दोषियों को कल फांसी होनी है। पवन गुप्ता के पास अभी भी राष्ट्रपति के पास दया याचिका का विकल्प खुला हुआ है। निचली अदालत से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक चारों दोषियों मुकेश, अक्षय, विनय और पवन को फांसी की सजा सुनाई जा चुकी है। पवन गुप्ता ने फांसी से बचने के लिए एक चाल चली थी और 2 दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट में क्यूरेटिव याचिका दाखिल की थी। इसके अलावा अक्षय ने राष्ट्रपति के पास दोबारा दया याचिका दाखिल की है। सुप्रीम कोर्ट ने साल 2012 के निर्भया सामूहिक दुष्कर्म और हत्या मामले में फांसी की सजा का सामना कर रहे 4 दोषियों में एक पवन कुमार की सुधारात्मक याचिका सोमवार को खारिज कर दी। पवन ने अपराध के समय खुद के नाबालिग होने का दावा करते हुए फांसी को उम्र कैद में बदलने का अनुरोध किया था। निर्भया मामले में चारों दोषियों को 3 मार्च की सुबह फांसी होनी है। न्यायमूर्ति NV Ramana की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा कि दोषी की दोष सिद्धि और सजा की पुनः समीक्षा का कोई मामला नहीं बनता। पीठ के अन्य सदस्य न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा, न्यायमूर्ति और एव नरीमन, न्यायमूर्ति आर भानुमति और न्यायमूर्ति अशोक भूषण हैं। वकील AP Singh ने बताया था कि उन्होंने रविवार को सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में एक अर्जी दाखिल कर खुली अदालत में पवन की सुधारात्मक याचिका पर मौखिक सुनवाई का अनुरोध किया। दोषियों में केवल पवन के ही पास ही अब सुधारात्मक याचिका दायर करने का विकल्प बचा था। दक्षिणी दिल्ली में 16 दिसंबर 2012 को चलती बस में एक छात्रा से सामूहिक बलात्कार की घटना हुई थी और दोषियों ने बर्बरता करने के बाद उसे बस से नीचे फेंक दिया था। बाद में उसकी मौत हो गई। पवन और एक अन्य दोषी अक्षय सिंह ने भी निचली अदालत का रुख कर मृत्यु वारंट की तामील पर रोक लगाने का अनुरोध किया। आइए आपको बताते हैं निर्भया के गुनहगारों के बारे में। राम सिंह जो मुख्य आरोपी था, गैंग रेप के बाद निर्भया को लोहे की रोड से बुरी तरह से पीटा था। मार्च 2013 में खुदकुशी कर ली थी। दूसरा आरोपी मुकेश सिंह, बस का क्लीनर व राम सिंह का भाई, रेप के बाद इसने भी निर्भया और उसके दोस्त को बुरी तरह से पीटा था। तीसरा आरोपी विनय शर्मा, जो कि मुकेश का दोस्त है, रेप के समय बस चला रहा था। चौथा आरोपी पवन गुप्ता, घटना के समय जो कि बस में मौजूद था। पांचवा आरोपी अक्षय ठाकुर, राम सिंह का दोस्त, मूलतः जो कि बिहार का रहने वाला था। छठा आरोपी जो कि नाबालिग दोषी है, उत्तर प्रदेश के बदायूं का निवासी है, निर्भया को बस में चढ़ने का आग्रह करने वाला, 3 साल की कैद पूरी करने के बाद 2015 में रिहा।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।